स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। तो एडवांस्ड डिप्लोमा कोर्स जो था, ADIT कोर्स था IT networking and cloud computing में, अगर आपने भी इसका एंट्रेंस एग्जाम 11 मई 2022 को दिया था तो इसका रिजल्ट आ चुका है। आप लोग अपने लॉगिन पेज पे जाकर चेक कर सकते हैं। एंड आगे इसमें बात करेंगे इसकी काउंसलिंग कब होगी, एडमिशन कब से स्टार्ट होंगे, उसके बारे में थोड़ा सा जानेंगे। पहले देख लेते हैं रिजल्ट आपको कैसे चेक करना है। उससे पहले एक रिक्वेस्ट है आपसे, चैनल पे अगर नए हैं तो ITI से रिलेटेड, सीटीआई से रिलेटेड या ITI से जुड़ी कोई भी छोटी बड़ी अपडेट, जॉब, अप्रेंटिसशिप और ITI की पढ़ाई की वीडियोज़ के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ में टेलीग्राम पे भी जुड़ जाइएगा, टेलीग्राम चैनल का भी नाम है tech study ITI, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, या आप डायरेक्ट टेलीग्राम पे सर्च करके जुड़ सकते हैं। वहाँ पे भी आपको सारी अपडेट और pdf हम रेगुलर बेसिस पे प्रोवाइड करते रहते हैं। तो इसमें आपको रिजल्ट चेक करने के लिए यहाँ रजिस्टर्ड कैंडिडेट हैं, ये लॉगिन कर सकते हैं। इसमें जिन्होंने फ़ीस पे की और एंट्रेंस एग्जाम दिया है, यहाँ जैसे आप अपनी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डाल के लॉगिन करेंगे फिर आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। तो मैं एक कैंडिडेट का लॉगिन करके आपको दिखा देता हूँ एंड उसके आगे बात करेंगे काउंसलिंग और आगे के प्रोसेस के बारे में। जैसे हमने यहाँ पे लॉगिन किया, आप यहाँ पे देख सकते हैं विपिन कुमार जी का रिजल्ट है। इसमें आप देख सकते हैं इन्होंने एग्जाम दिया था, एग्जाम स्टेटस आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या दिखा रहा है, प्रेजेंट परसेंटेज ऑब्टेन्ड। तो इन्होंने यहाँ पे 42% जो है ऑब्टेन किया है नंबर, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे सब कुछ प्रोसेस आप देख सकते हैं कंप्लीट है। इसके बाद इसी आपके लॉगिन पेज पे आएगा काउंसलिंग का ऑप्शन। जब इसमें एडमिशन होना होगा तो आप क्या करेंगे, वहाँ पे अपनी काउंसलिंग करवा पाएंगे, ठीक है। काउंसलिंग का अभी कोई भी अपडेट नहीं आया है, लेकिन इस हफ्ते में तो नहीं, नेक्स्ट वीक में आपकी काउंसलिंग इसमें हो सकती है, ठीक है। तो उसमें आपका रैंक, आपका स्टेटस सब कुछ दिखाएगा। जैसे CITS का जनरली काउंसलिंग प्रोसेस होता है, वैसे इसमें आपका भी काउंसलिंग प्रोसेस होगा। जैसे काउंसलिंग का प्रोसेस स्टार्ट होगा हम उस पर भी आपके लिए एक डिटेल्ड वीडियो बना देंगे। आप ये उम्मीद कर सकते हैं कि मंडे या ट्यूसडे में काउंसलिंग की डेट आ सकती है, ठीक है, क्योंकि बहुत डिले इसमें नहीं होंगे, इनका सेशन भी स्टार्ट करना है, तो आपका नेक्स्ट वीक में काउंसलिंग का भी शेड्यूल इसमें आ सकता है जल्दी से जल्दी, क्योंकि आप देख रहे होंगे सारा काम फटाफट हो रहा है। ग्यारह को एग्जाम हुए, बीस तक रिजल्ट आ गया आपका, तो दो से तीन दिन या चार दिन के अंदर आपकी काउंसलिंग का भी जो डिटेल है वो आ जाएगा। अगर उससे पहले आता है तो भी हम आपको वीडियो बना के बता देंगे, एंड उस टाइम पे या जब भी आएगा आपको इसी चैनल पे उसका पूरा डिटेल वीडियो मिल जाएगा। एक और कैंडिडेट का रिजल्ट हमारे पास आया है, ये दामोदर तिवारी जी ने अपना रिजल्ट भेजा था। इसमें इनका आप देख सकते हैं, इनका भी इसमें रजिस्ट्रेशन नंबर है और इन्होंने यहाँ पे लगभग ज़्यादा अच्छा नंबर स्कोर किया, सिक्सटी परसेंट यहाँ पे इन्होंने मार्क्स स्कोर किए हैं। तो इस तरह से आपका भी अगर रिजल्ट आया है, आपने भी एग्ज़ाम दिया था, तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपका कितना परसेंट है, आपने कितना स्कोर किया है, जिससे कि एक आइडिया लग सके मेरिट कितनी जा सकती है। एंड जैसे काउंसलिंग प्रोसेस स्टार्ट होगा आप लोगों के लिए हम वो वीडियो लेके ज़रूर आ जाएंगे, कैसे आपको ऑनलाइन अपने ही मोबाइल फ़ोन से काउंसलिंग आप कर सकते हैं।
तो यहाँ पे Official Website nimi online admission dot in, इस पे जाके आप लोग चेक कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दी, आप वहाँ से डायरेक्ट भी चेक कर सकते हैं। और जल्दी ही सी I T S का भी जो 2022 के एडमिशन होने हैं, जल्दी ही सी I T S का भी फॉर्म आने वाला है। तो अगर आपका ए डी I T में नहीं होता है मान लीजिए किसी उससे, तो आप प्लीज़ परेशान मत होइएगा, अपसेट मत होइएगा, डिमोटिवेट मत होइएगा। आप लोग अगर ITI कर चुके हैं तो आप सी I T S करने की कोशिश कीजिएगा। अगर आप सी I T S करना चाहते हैं, ITI में टीचर बनना चाहते हैं तो, या आपने रेलवे में अप्रेंटिसशिप अगर करना चाहते हैं, Railway Group D के लिए बेनिफिट लेना चाहते हैं, तो रेलवे के डिफरेंट डिफरेंट जोन में अप्रेंटिसशिप भी आई हुई है। रायपुर में, नागपुर में अप्रेंटिसशिप आई है, ओ एन जी सी में नॉन एग्जीक्यूटिव की पोस्ट आई है, ओ एन जी सी में अप्रेंटिसशिप आई है। तो उन सब जगहों पे आप अप्लाई भी कर सकते हैं, जिससे कि आप जॉब्स या अप्रेंटिसशिप या खाली मत बैठिए, आप कोई ना कोई चीज़ करिए, या तो आप कहीं जॉब ज्वाइन कर लीजिए, एक्सपीरियंस गेन करिए, या तो आप अप्रेंटिसशिप करिए, या अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप मन लगा कर तैयारी कीजिए। अदरवाइज़ आप चाहें तो सी I T S कर सकते हैं। सी I T S करने का एक बेनिफिट और होगा सी टी आई करने का। यहाँ तो हम ए डी I T S थोड़ा हट के चर्चा कर रहे हैं, उम्मीद कर रहे हैं अगर आप वीडियो देख रहे होंगे तो आपके लिए हेल्पफुल होगी। सी I T S करने से क्या होता है, कई बार आप अगर ट्रेड थ्योरी और ट्रेड प्रैक्टिकल आप ITI में अच्छे से नहीं पढ़ाई कर पाएँ तो सी I T S में आपको वो चीज़ें करनी पड़ती हैं, क्योंकि आपको रेगुलर ITI जाना पड़ता है सी I T S के कॉलेजेस में, वहाँ आपका कुछ भी फर्जीवाड़ा नहीं चलता। तो आप थ्योरी और प्रैक्टिकल आपका काफ़ी स्ट्रांग हो जाता है, जो आपको आने वाले टाइम में किसी भी एग्ज़ाम को, किसी भी स्किल टेस्ट को क्वालिफाई करने में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। सी I T S के फ़ायदे नुकसान पे हम एक डिटेल्ड वीडियो चैनल पे ले आएंगे। आप लोग चैनल पे बने रहेंगे तो कोई भी अपडेट या इन्फॉर्मेशन आपसे मिस नहीं होगी एंड आपकी पढ़ाई भी पैरेलली चलती रहेगी। Thank you very much. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ में टेलीग्राम पे ज़रूर जुड़ जाइएगा। Thank you.